आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन की बहुत ही इक डिफरेंट ग्रेवी जो बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनती है यह बनाना बहुत ही आसान है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें तो अब हम चलते हैं इसकी प्रोसस की तरफ तो इसकी प्रोसस में हम में पहले पेस्ट बनाना होता है तो इसके लिए मैंने यहां पर लिए हैं ओनियन दो बड़े इसके पेस्ट बना ले दिखिए इस तरह से पिर तोमाटो लेंगे इसी जार में करीब दो कप या फिर पांच टमाटर इसको भी हम पेज़ बना लेंगे अब हम लेंगे कुकर में ओयल करीब चार टेबल स्पून इसको हम गरम होने के लिए देंगे जब गरम हो जाए ताब हम इसमें एक आउनियन फानली चॉप करकर अब इसको हम तल लेंगे दिखिए इस तरह से अब जब इसका कलर चेंज हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली करीब दो बीच में से स्लिट किये हुए इसको भी हम तल लेंगे फिर हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी करीब दो टेबल स्पून इसको भी हम दो मिनिट तल लेंगे देखिए इस तरह से कसूरी मेथी डालने से किसी भी ग्रेवी या सालन का फ्लेवर जो है बढ़ जाता है इसे हम टेस्ट एंहांसर भी कह सकते हैं देखिए अब हम इसमें डालेंगे जिंजर लाड़ी पेस्ट करीब दो टेबल स्पून इस इसको हमें तब तक तलना है जब तक इसका कच्छापन जो है दूर ना हो जाए इस तरह से अची तरह से फिलाते हुए तलने देखिए अब इसका कच्छापन दूर हो गया है अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पॉडर करीब हाफ टेबल स्पून इतना काफी है क्योंकि हम आगे जाकर इसमें चिकन पॉडर भी डालने वाले हैं तो वह भी तेज होता है तो इसलिए चिकन चिली पॉडर जो है कम ही लगेगा फिर गरा मसाला पॉडर हाफ टेबल स्पून देखिए अब हम दालेंगे चिकन मसाला पॉडर करीब 50 ग्राम किसी भी ब्राइन का आप पेस्ट जो हमने पहले ही बना कर रखा था दिखिए अब इसको भी हम दो मिनिट के लिए इन मसालों के साथ तल लेंगे इस तरह से अब हम इसमें डालेंगे टोमाटो पेस्ट अब इसको भी हम अच्छी तरह से इन मसालों के साथ भून लेंगे अब हम इसे धक्कन लगाकर तब तक हमें इसे इन मसालों को भूनना है जब तक ये ओईल ना छोड़ने लगें देखिए अब यह हमारे मसाले सारे भून चके हैं यह ओईल छोड़ने लगे हैं देखिए अब हम इसमें आड़ करेंगे कर्ड करिब पॉलिटर जितना खयाल रखें कि जब आप कर्ड आड़ करें तो ग्यास का फ्लेम लो पर रखें वरना कभी-क अब इसको आजी तरह से हिला लें अब इसको भी हमें पकाना है कर्ड को भी तो ठक लगाकर हम मीडियम फ्लेब बर पकालेंगे देखिए अब यह फक चुका है यह भी ऑज़िए लगा है अब हम सॉल डालेंगे सॉल्ट हम टेस्ट के अकॉर्ड डालेंगे फिर हम इसमें डालेंगे फूट कलर टालने से क्या होगा कि हमारी ग्रेवी का कलर जो है बहुत ही रिच रेड ह बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लगेगा देखिए इस तरह से देखिए आप देख सकते हैं कितना रिच रेड कोलर लग रहा है अब इसमें डालेंगे हम टोमाटो केचप करीब 3 डेबल स्पून आप टोमाटो केचप का कॉंटिटी कमिया जयादा कर सकते हैं अपने टेस मसालों को सारे अच्छी तरह से मिक्स कर लें देखिए इस तरह से अब इसमें हम डालेंगे चिकन जो मैंने अच्छी तरह से वाश करकर क्लीन कर लिया है करीब 1 किलो अब इसको भी हम अच्छी तरह से मसालों में मिला लेंगे और इसको भी हम भून लेंगे करीब 2 मिनिट क के लिए इस तरह से धकन लगा कर देखिए अब यह हमारा चिकन भी भुन चुका है इन मसालों के साथ देखिए अब हम इसमें वाटर एट करेंगे मैंने यहां पर वाटर एट किया है करीब देड़ ग्लास अब इसको भी हम अच्छी तरह से मिला कर अब हम इसे धकन लगा कर दो विजल के लिए पका लेंगे दिखिए दो विजल आ चुके हैं यह हमारी ग्रेवी बनकर तयार है आप इसे सर्व कर लेंगे आप इस ग्रेवी को दावतों में बनाएं रोटी के साथ नान के साथ परोटों के साथ यह सेवियों के साथ सर्व करें यह बहुत ही टेस्टी बनता है बहुत ही बढ़िया बनता है आप यखिन मानें यह एक बार बनाएंगे आप दुबारा जरूर इसे ट्राइ करेंगे अ झाल झाल